हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आप सभी लोगों का स्वागत है वोल्कनो IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की, तो ये हमारी NCERT सीरीज़ का लेक्चर है, जिसके अंदर हम NCERT सीरीज़ की जो बुक है उन सभी को यहाँ पे हम कंप्लीट कर रहे हैं। अगर हम बात करें कि जो बुक हैं सिक्स क्लास की NCERT से हमने शुरू किया है, जो हिस्ट्री की बुक है, ज्योग्राफी की बुक्स हैं, पॉलिटिकल साइंस से रिलेटेड जो किताबें हैं, उन सभी को यहाँ पे कवर किया जाएगा। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें ये जो लेक्चर हमारा है ये सेवन्थ क्लास की ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर एट से रिलेटेड है। तो सेवन्थ क्लास की ज्योग्राफी का हमारा लेक्चर है। हमने सिक्स्थ क्लास की ज्योग्राफी, सिक्स्थ क्लास की जो हिस्ट्री है उसको अभी तक हमने कंप्लीट किया है। तो स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की, तो इस लेक्चर के अंदर बताया गया है ह्यूमन इन्वायरमेंट का इंटरेक्शन, कि वहाँ पे जो बारिश कैसी होती है, जिसमें इसमें स्पेशल इस चैप्टर के अंदर में ट्रॉपिकल एंड जो सब ट्रॉपिकल रीजन्स हैं उनके बारे में यहाँ पे बताया गया है। इसके अंदर जो ट्रॉपिकल रीजन में अमेजन फॉरेस्ट का जो एरिया है वहाँ का एग्जाम्पल दिया गया है। सब ट्रॉपिकल में इसमें गंगा और ब्रह्मपुत्रा का जो प्लेन एरिया है, इंडियन प्लेन्स हैं, उन एरियाज़ के बारे में यहाँ पे एग्जाम्पल के रूप में कोट किया गया है। वहाँ की जो वाइल्ड लाइफ कैसी है, वेजिटेशन कैसी है, एग्रीकल्चर की प्रैक्टिस किस तरीके से की जाती है, उन सब के बारे में इस लेक्चर के अंदर बताया गया है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं और उन सब टॉपिक्स को देखते हैं। अगर हम ओवरव्यू लेने की कोशिश करें, हमने जो पिछले चैप्टर्स में रीड किया है, जो लास्ट चैप्टर था उसके अंदर हमने रीड किया कि यहाँ पे रेड जो रोड है, जो यहाँ पे वे ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, रोड है, ट्रांसपोर्ट के जो और सिस्टम है, रेलवे है, इनलैंड वाटरवेज है, कम्युनिकेशन के और जो वेज हैं, उन सब के बारे में अभी तक हमने देखा है। तो स्टूडेंट्स, अगर इस लेक्चर को हम स्टार्ट करें तो इसके अंदर बताया गया है कि जो ट्रॉपिकल रीजन होता है, जो इक्वेटर के बिल्कुल क्लोज वाला जो रीजन होता है, जहाँ पे जो, जो सन की जो रेज हैं वो मैक्सिममली अपना जो इफेक्ट है वो शो करती हैं, सनलाइट जो यहाँ पे मैक्सिमम आपको देखने को मिलेगी। तो बिल्कुल जो इक्वेटर के पास वाला जो रीजन है उसको यहाँ पे जो ट्रॉपिकल रीजन है उसको ट्रॉपिकल रीजन बोला गया है, इक्वेटर के जो पास वाले रीजन को। तो ट्रॉपिकल रीजन है वो very close to the equator between the ten degree north to ten degree south, so it is refer as the equatorial region. River जो अमेजन है वो इस रीजन से ही फ्लो किया करती है। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें the place where river flow into another body of water is called the river's mouth. अगर कोई भी रिवर है, जैसे ही वो रिवर यहाँ पे अगर हम बात करें दूसरी किसी वाटर बॉडी के अंदर फ्लो होती है या मर्ज होती है, उस समय में उस एरिया को, उस प्लेस को रिवर का जो माउथ बोला जाता है।
इसके अलावा इसमें बताया गया है कि अमेजन फॉरेस्ट है to form the Amazon basin, यहाँ पे जो अमेजन रिवर के द्वारा वहाँ पे अमेजन बेसिन बनती है। The river basin drain portion of Brazil, parts of the Peru, Bolivia, Ecuador, Colombia and small parts of the Venezuela. तो इसमें वो कंट्रीज़ बताए गए हैं जहाँ पे ये रिवर फ्लो करती है। स्टूडेंट्स इन रिवर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा इसमें एक आपके लिए एक स्टूडेंट्स एक होमवर्क भी है कि जो यहाँ पे इक्वेटर का जो लाइन है वो कौन-कौन से कंट्रीज़ से पास होती है। स्टूडेंट्स इसके लिए आप क्या करना, अपना जो एटलास है उसको ओपन करना। एटलास को जहाँ पे इक्वेटर पास हो रही है जिन कंट्रीज़ से, जैसे आप देखिए कि लैटिन अमेरिका के जो कंट्रीज़ हैं वहाँ पे कौन-कौन से कंट्रीज़ से पास हो रही है, जो साउथ अमेरिका है उसके कौन-कौन से कंट्रीज़ से पास हो रही है, उनको वहाँ कम्प्लीटली मार्क करना। आपकी जो इक्वेटर की लाइन है उसको आप अपना जो डार्क कोई पेन है उससे आप मार्क कर सकते हो, कम्प्लीटली वो सेपरेट दिखनी चाहिए, जिससे आप जब भी एटलास को ओपन करो तो आपको वो कम्प्लीटली अंडरस्टैंडिंग के रूप में आपको देखने को मिले। इसके साथ साथ आप अफ्रीका कॉन्टिनेंट है उसके अंदर भी मार्क कर सकते हो, उसके जो कंट्रीज हैं उनको वहाँ पे आप देख सकते हो, रेफर कर सकते हो। स्टूडेंट्स हम ट्रॉपिकल वाले रीजन की अगर हम बात करें तो ये यहाँ पे, अ, बेसिकली अमेजन जो रीजन है, अमेजन बेसिन है, उसके बारे में बताया गया है। ये हमारा लैटिन अमेरिका का जो मैप है उसके अंदर यहाँ पे बताया गया है। अगर हम अमेजन बेसिन की अगर हम बात करें तो इक्वेटर के जो कैरेक्टरिस्टिक होते हैं, hot and humid kind of climate जो होता है वो कैरेक्टरिस्टिक आपको देखने को मिलेगा। थ्रू आउट द ईयर आपको hot and humid kind of the climate आपको देखने को मिलेगा। Both day and nights are almost equal, hot and humid. The skin feels sticky, it rains almost every day and that too without much warming. तो स्टूडेंट्स ये यहाँ पे शो करता है कि थ्रू आउट द ईयर आपको रेनफॉल देखने को मिलेगी, टेम्परेचर जो देखने को मिलेगा वो आपको यूनिफॉर्म काइंड ऑफ टेम्परेचर देखने को मिलेगा, यूनिफॉर्म होगा यहाँ पे आपका टेम्परेचर है जो थ्रू आउट द ईयर. इसके साथ साथ आपको जो थ्रू आउट द ईयर जब आपको रेनफॉल देखने को मिलेगी तो आपको यहाँ पे ह्यूमिडिटी भी देखने को मिलेगी। अगर ह्यूमिडिटी यहाँ पे आपकी ज़्यादा होगी तो स्टूडेंट्स वो शो करता है कि यहाँ पे जो ह्यूमन के जो सर्वाइवल के लिए जो इन्वायरमेंट है वो बेस्ट नहीं है। इसी की वजह से यहाँ पे बहुत सारी, और यहाँ पे जो बहुत सारी बारिश होगी तो बहुत सारे जो कीट पतंगे जो होते हैं, बहुत सारे जो इंसेक्ट्स होते हैं वो आपको देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे जो फ्लोरा एंड फ्योना है इसकी जो डाइवर्सिटी है वो बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम रेन फॉरेस्ट की बात करें तो रेन फॉरेस्ट के अंदर यहाँ बेसिकली बताया गया है कि रूफ के रूप में काम करते हैं। तो स्टूडेंट्स हमने लास्ट लेक्चर के अंदर भी देखा था जो ट्रॉपिकल एरिया है यहाँ पे बारिश ज़्यादा होती है तो इनकी जो कैनोपी होगी, वो जो ट्रीज़ की जो कैनोपी है वो ट्रैवल करती है हायर डिस्टेंस के ऊपर में। हायर डिस्टेंस के ऊपर में जो यहाँ पे जो ट्रैवल करने के बिहाइंड में जो रीजन है वो ये है कि जो सभी ट्रीज़ इक्वल हैं तो मैक्सिमम जो सनलाइट है वो गेन करनी है ट्रीज को, उसके लिए यहाँ पे जो ट्रीज़ की जो हाइट है वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर हम बात करें फ्योनाज की तो यहाँ पे आपको डिफरेंट काइंड ऑफ फ्योनाज आपको देखने को मिलेंगे।
इंसेक्ट्स की जो स्पीसीज हैं उनकी यहाँ पे डाइवर्सिटी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो रिच वैरायटी ऑफ लाइफ यहाँ पे मिलती है, काफ़ी ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, काफ़ी ज़्यादा यहाँ डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलती है। स्टूडेंट्स इसके अलावा अगर हम बात करें, ये हमने ट्रॉपिकल के बारे में देखा कि ट्रॉपिकल जो रेन फॉरेस्ट है वहाँ पे किस तरीके की यहाँ पे आपको बारिश है वो देखने को मिलती है, ह्यूमिड क्लाइमेट होता है। इसके अलावा हमने देखा कि जो ट्रीज़ की जो हाइट है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर चली जाती है, रूफ के रूप में वो क्रिएट करते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन है जो यहाँ पे ट्रॉपिकल का इन्वायरमेंट है उसके बारे में यहाँ पे गंगा और ब्रह्मपुत्रा का एग्जाम्पल दिया गया है। तो रिवर गंगा और ब्रह्मपुत्रा की जो यहाँ पे जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो यहाँ पे गंगा ब्रह्मपुत्रा का जो बेसिन है वो क्रिएट करती हैं। और ये जो बेसिन है ये सब ट्रॉपिकल जो रीजन है जो टेन डिग्री से थर्टी डिग्री जो नॉर्थ का लैटिट्यूड्स में है वहाँ पे ये मिलता है। इसके अंदर अगर हम गंगा के ट्रिब्यूटरीज की बात करें जो घाघरा है, सोन है, चंबल है, गंडक है, कोसी है, ये ट्रिब्यूटरीज हैं। इसके अलावा जो ब्रह्मपुत्रा की ट्रिब्यूटरीज हैं वो इस एरिया के अंदर में ड्रेन करती हैं अपना वाटर, यहाँ पे इस एरिया के अंदर में अपना वाटर यहाँ पे फ्लो करती हैं इस एरिया के थ्रू में। स्टूडेंट्स इसके अलावा अगर हम देखें तो ये यहाँ पे एरिया दिखाया गया है ब्रह्मपुत्रा रीजन के बारे में, गंगा ब्रह्मपुत्रा जो रीजन है उसके बारे में यहाँ पे हमको बताया गया है कि गंगा और ब्रह्मपुत्रा का जो रीजन है उसके अंदर में यहाँ पे किस तरीके से यहाँ पे आपको different kind of the rivers हैं, बहुत सारी जो रिवर्स हैं उनका वाटर आपको देखने को मिलेगा। अगर हम बात करें कि यहाँ पे बताया गया है कि सुंदरबन नाम का एक डेल्टा भी है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट डेल्टा है, काफ़ी बड़ा डेल्टा है। यहाँ पे जो लेक्स हैं वो उनके काइंड बताई गई है, ऑक्सबो लेक्स आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पे मानसून का जो डोमिनेशन है वो देखने को मिलेगा। इंडिया के अंदर आपको पता है कि जो मानसून का जो कम्प्लीटली डिपेंडेंट होता है मानसून की वजह से, इसकी वजह से जो मानसून की वजह से यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि जो समर्स हैं वो हॉट एंड द रहेंगी और जो विंटर है वो बिल्कुल कूल यहाँ पे देखने को मिलेंगी। क्योंकि समर अगर हॉट ना होंगी, मैं अगर आपको यहाँ पे समर के समय में टेम्परेचर हाई नहीं जाएगा तो यहाँ पे जो रेनफॉल है उसकी जो पॉसिबिलिटीज है वो इतनी अच्छी नहीं रहेंगी। उसके बिहाइंड में हमने लास्ट कुछ चैप्टर्स में देखा स्टूडेंट्स कि एयर जब हॉट होती है तो वो हल्की बनती है, हल्की बनने के साथ वो यहाँ पे ऊपर फ्लो करना स्टार्ट करती है, अपनी जो डायरेक्शन है वो चेंज करती है। इसकी वजह से यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होता है नीचे वाले एरिया में, और लो प्रेशर क्रिएट होने की वजह से कहीं समुद्र पे जो हाई प्रेशर है वहाँ से जो रेन बियरिंग विंड है वो इसकी तरफ यहाँ पे फ्लो करेंगी। तो ये स्टूडेंट्स हमने देखा था लास्ट चैप्टर के अंदर में। इसके अलावा जो गंगा ब्रह्मपुत्र का जो बेसिन का एरिया है वो वहाँ पे जो टोपोग्राफी है वो काफ़ी आपको डिफरेंट देखने को मिलेगी, माउंटेन एरिया देखने को मिलेंगी। इसके अलावा आपको देखने को मिलेंगे therefore less number of people live in mountain area of Ganga Brahmaputra basin. The plains also provides the most suitable land for the human habitation. और जो सोइल है वो यहाँ के आपको फर्टाइल देखने को मिलेगी। इस वजह से आपको जो एग्रीकल्चर का जो डेवलपमेंट है, जो गंगा ब्रह्मपुत्रा की बेसिन है वो वहाँ पे आपको मैक्सिमम देखने को यहाँ पे मिलेगा। स्टूडेंट जो एग्रीकल्चर का जो डेवलपमेंट है, जो ट्रॉपिकल्स में हमने देखा जो इक्वेटोरियल वाला रीजन है वहाँ पे जो एग्रीकल्चर की प्रैक्टिस है वो इतनी ज़्यादा नहीं की जाती हैं। उसके बिहाइंड में भी कुछ रीज़न है कि वहाँ पे जो एग्रीकल्चर की जो प्रैक्टिस है वो इतनी ज़्यादा क्यों नहीं की जाती है। वहाँ की जो सोइल है वो इतनी फर्टाइल नहीं है। अगर हम बात करें कि इक्वेटोरियल रीजन की, यहाँ पे जो आपको जो सोइल है वो फर्टाइल देखने को मिलेगी। इसकी वजह से जो यहाँ पे एग्रीकल्चर के ऊपर कम्प्लीटली डिपेंडेंट लोग रहेंगे, इकोनॉमी आपको कम्प्लीटली जो यहाँ एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट देखने को मिलेगी। इसके अलावा the density of population in the plains is very high, बहुत ज़्यादा आपको पॉपुलेशन के अंदर डेंसिटी देखने को मिलेगी। मेन क्रॉप पैडी यहाँ पे उगाई जाती है, जिसके लिए सफिशिएंट वाटर जो यहाँ पे रिवर्स के थ्रू आता है, रेनफॉल के थ्रू यहाँ मिलता है, तो पैडी यहाँ पे मेन एक एग्रीकल्चर क्रॉप के रूप में यहाँ पे उगाई जाती है लोगों के द्वारा। इसके अलावा वीट है, मेज़ है, सोरगम है, ग्राम है, मिलेट्स है, ये भी कुछ यहाँ पे अदर क्रॉप्स हैं जो यहाँ पे उगाए जाते हैं। अगर हम बात करें कि कैश क्रॉप की, तो शुगर केन यहाँ और जूट यहाँ पे उगाया जाता है। बनाना का प्लांटेशन भी देखने को मिलता है कुछ इन प्लेन्स के कुछ एरियाज में, जिसमें बेसिकली हम बात करें बंगाल और आसाम के जो एरिया हैं वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। टी प्लांटेशन भी आपको देखने को मिलेगा। सिल्क यहाँ पे प्रोड्यूस किया जाता है और उसके crops grown on the terrace, जो हिली एरियाज हैं वहाँ टेरेस के ऊपर में यहाँ पर फार्मिंग आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें the vegetation cover of the area is varies according to the type of the landform. जो लैंड फॉर्म है उनके अकॉर्डिंग यहाँ पे जो वेजिटेशन का जो एरिया है, जो यहाँ पे जो क्रॉप्स का जो एरिया है वो वेरी करेगा। गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स के अंदर जो डेसिडियस ट्री उगाए जाएंगे, जिनके यहाँ पे जो डेसिडियस ट्री क्या होते हैं, जो समर आने के समय में अपनी जो लीव्स हैं उनको फॉल कर देते हैं, उनको शेड कर देते हैं, तो उनको डेसिडियस ट्री बोला जाता है। तो यहाँ पे जो डेसिडियस फॉरेस्ट के इस जो कंडीशन के अंदर जो ट्री उगने को देखने को मिलते हैं, जिसमें टीक है, पीपल है, थिक बम्बू है, वो भी यहाँ पे कॉमनली आपको देखने को मिलेगा। The delta area is covered with the mangrove forest. Mangrove forest के रूप में आपको डेल्टा एरियाज के अंदर मैंग्रोव फॉरेस्ट आपको देखने को मिलेंगे, जिसके अंदर सुंदरबन का जो एरिया है वहाँ पे जो यहाँ जो मैंग्रोव्स हैं वो उनकी जो संख्या है वो काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा इसमें बताया गया है कि जो उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश के जो एरियाज़ हैं वहाँ पे आपको इन जो प्लेन एरिया में जो पाइन है, देवदार है, इन सब के जो ट्री हैं वो आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि वहाँ पे डिफरेंट काइंड ऑफ क्लाइमेट है, डिफरेंट काइंड ऑफ वहाँ पे कंडीशंस हैं, तो उनकी वजह से वहाँ अलग-अलग टाइप का आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। स्टूडेंट्स इसके अलावा अगर हम बात करें कि वैरायटी यहाँ होने की वजह से अगर हम बात करें कि यहाँ जो वाइल्ड लाइफ है वो भी काफ़ी डिफरेंट है, जिसमें एलिफेंट हैं, टाइगर हैं, डियर हैं, मंकी हैं, और कॉमनली आपको देखने को मिलेंगी। वन हॉर्न राइनो है जो आपको सबसे इम्पोर्टेंट है, जो ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स हैं वहाँ पे देखने को मिलेगा। काजीरंगा नेशनल पार्क है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है।
बंगाल टाइगर आपको देखने को मिलेंगे, बंगाल टाइगर जो सुंदरबन के अंदर काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं। क्रोकोडाइल्स आपको देखने को मिलेंगे, ये सब यहाँ पे देखने। इसके अलावा आपको एक्वेटिक लाइफ है वो यहाँ पे अबेंडेंट मिलेगी, इन फ्रेश रिवर वाटर है, लेक है यहाँ पे बे ऑफ बंगाल के रीजन में। मोस्ट वैरायटी यहाँ पे आपको फ़िश देखने को मिलेगी जिसको अलग अलग नाम से यहाँ जाना जाता है, जिसमें रोहू है, कै, कैटला है, हिल्सा है, इन नाम से आपको डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी की यहाँ पे आपको फ़िश यहाँ पे देखने को मिलेगी। और फ़िश एंड राइस का यहाँ पे जो लोगों को अपने डाइट के अंदर यूज किया जाता है, फ़िश और राइस जो लोगों के द्वारा। इसके अलावा यहाँ पे एक्वेटिक एनिमल के बारे में बताया गया है, जो गैंगेटिक रिवर डॉल्फिन है वह डॉल्फिन के बारे में यहाँ बताया गया है। यहाँ बताया गया है कि डॉल्फिन जो ब्लाइंड होती है उसको सुसु नाम से जाना जाता है। सुसु एक्चुअली में उसकी जो वॉइस की वजह से उसको जाना जाता है और कम्प्लीटली ब्लाइंड हुआ करती है। इसके अलावा स्टूडेंट्स अगर हम बात करें कि जो ब्यास के अंदर भी डॉल्फिन मिलती है, पंजाब के अंदर भी आपको डॉल्फिन मिलती है कुछ रिवर्स के अंदर में, तो जो गंगेटिक रिवर डॉल्फिन है उसको इंडिया का एक्वेटिक एनिमल बना दिया गया था 2009 के समय में। इंडिया का एक्वेटिक एनिमल यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया था 2009 के समय में। इसके अलावा all the four ways of transport हैं जो यहाँ पे डेवलप हुए हैं, जिसमें रेलवे हैं, रोड हैं। इसके अलावा हम बात करें कि वाटरवेज हैं, जिसमें समुद्र के थ्रू जो हुगली का पोर्ट वहाँ पे बना हुआ है, हमारा कोलकाता पोर्ट है हुगली रिवर के ऊपर में, तो उसकी वजह से जो सी के ऊपर ट्रांसपोर्ट है। इनलैंड वाटरवेज भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे। इनलैंड वाटरवेज तो जो मैक्सिमम डेवलप हुए हैं वो ब्रह्मपुत्रा रीजन के अंदर भी डेवलप हुए हैं, गंगा ब्रह्मपुत्रा का जो एरिया है वहाँ पे। इसके अलावा इन एरियाज में टूरिज्म की काफ़ी ज़्यादा जो पॉसिबिलिटीज हैं, ताजमहल है, इलाहाबाद है, ये सब एरियाज़ हैं। इलाहाबाद जो बेसिकली एक संगम है, रिवर्स का संगम है। लखनऊ है, लखनऊ के अंदर आपको इमामबाड़ा, इमामबाड़ा जो काफ़ी फेमस है, इससे रिलेटेड एक बार यूपीएससी ने प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछा था। इमामबाड़ा, बड़ा इमामबाड़ा एंड छोटा इमामबाड़ा जो यहाँ पे हैं लखनऊ के अंदर में। इसके अलावा रूमी दरवाज़ा है, तो उनके बारे में पूछा कि किस चीज़ के बने हुए हैं। तो स्टूडेंट्स आप ज़रूर देखना, इमामबाड़ा और बड़ा इमामबाड़ा काफ़ी बार आपने देखा होगा, बहुत सारी मूवीज़ के अंदर इनको दिखाया गया है। इसके अलावा आपको जो वाइल्ड लाइफ का जो टूरिज्म है, जिसमें काजीरंगा है, मानस है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के बारे में बताया गया है। कुछ ट्राइबल एरियाज़ के बारे में बताया गया है, जो अरुणाचल प्रदेश के जो एरियाज़ हैं उन सब के बारे में भी यहाँ पे कम्प्लीटली बताया गया है। तो स्टूडेंट्स ये सब हमने यहाँ पे देखा, ट्रॉपिकल एरियाज़ के बारे में देखा, टेम्परेट के बारे में देखा। एक बार इसको सम, समय समराइज कर देते हैं कम्प्लीटली जो हमने रीड किया है। तो सबसे पहले हम बात करें, हम ट्रॉपिकल में हमने क्या देखा। ट्रॉपिकल में हमने देखा कि बारिश ज़्यादा होती है, ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है। बारिश ज़्यादा होती है तो ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, लोगों का रहना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। थ्रू आउट द ईयर बारिश होती है। सेकेंड अगर हम बात करें, इसके अंदर हमने देखा कि कैसे उस समय में वहाँ पे जो लोग रहते हैं, वहाँ पे जो पेड़ हैं, पेड़ों के बीच में कंपटीशन होता है, उनकी हाइट यहाँ पे इंक्रीज होती है। इसके अलावा हम डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा बारिश होती है थ्रू आउट द ईयर, तो उसकी वजह से आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है। जो यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी आपको जो पेड़ हैं वो बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। आपको जो वहाँ पे जो एनिमल्स की जो इंसेक्ट्स हैं, इनका जो रेट है वो काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। फिर गंगा ब्रह्मपुत्रा का रीजन बताया गया, एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट है क्योंकि वहाँ पे पानी की अवेलेबिलिटी काफ़ी अच्छी है, तो पैडी के रूप में बताया गया है, फ़िश के रूप में बताया गया है। फिर पैडी और फ़िश के बारे में बताया गया है कि पैडी और फ़िश को वहाँ डाइट के रूप में यूज किया जाता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स यहाँ पे क्रॉप्स के बारे में बताया गया है जिसके अंदर पैडी मेन है। इसके अलावा और भी बहुत सारी क्रॉप्स हैं जो यूज की जाती हैं, मानसून के ऊपर कम्प्लीटली डिपेंडेंट है। इसके अलावा यहाँ पे जो वाइल्ड लाइफ के बारे में बताया गया, बहुत सारे वाइल्ड लाइफ के रिलेटेड जो एनिमल्स हैं जिसमें हम वाइट के जो बंगाल टाइगर हैं उनके बारे में बताया गया है। इसके अलावा वन हॉर्न राइनो, क्रोकोडाइल्स, इन सब के बारे में जो प्रेजेंस है वो देखने को मिलती है। इसके अलावा स्टूडेंट्स यहाँ पे जो एग्रीकल्चर की प्रैक्टिस है वो मेनली है। टूरिज्म के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेसेज हैं, हिस्टोरिकल प्लेसेज हैं, बहुत सारे उस तरीके के वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड प्लेसेज हैं, उन सब के बारे में यहाँ पे बताया गया है। तो स्टूडेंट्स ये हमारा जो लेक्चर था। इसके अलावा हमारा एक और लेक्चर बनता है जो ये सेवन्थ क्लास की ज्योग्राफी के अंदर में। इन लेक्चर्स के अंदर ज़्यादा कुछ तो है नहीं, जो लास्ट के टू थ्री लेक्चर्स हैं इनके अंदर ज़्यादा कुछ पॉइंट्स है नहीं रीड करने से रिलेटेड, तो आप एक बार इनको रीड करना। Students thank you, thank you very much.